नमस्कार, मैं हूं पायल गुड़िया। कभी Congress के लिए सियासी बैटिंग करने वाले shehzad poonawalla जब से शहजाद जय हिंद हुए हैं तभी से वह Congress पर गर्म होने लगे हैं, तो वहीं BJP पर नरम। यहां तक कि वह Congress में परिवारवाद, वंशवाद को लेकर Sonia Gandhi से लेकर Rahul Gandhi तक पर निशाना भी साधते रहे हैं। अनुच्छेद 370 हो या तीन तलाक बिल जैसे मुद्दे हो, इन तमाम मुद्दों पर भी वह मोदी सरकार का साथ देते रहे हैं, जिसकी वजह से उन्हें मोदी समर्थक भी कहा जाने लगा है। लगातार मोदी सरकार के लिए बैटिंग करने वाले शहजाद जय हिंद लगता है जल्द ही BJP ज्वाइन करने वाले हैं। दरअसल हाल ही में उन्होंने एक ट्वीट किया है, जिसके बाद से ही ये अटकलें लगाई जाने लगी हैं कि वह BJP में जाने वाले हैं। 12 सितंबर को उन्होंने ट्वीट किया, 17 सितंबर को एक बड़ी घोषणा करूंगा, आशीर्वाद दीजिए। इसके बाद शनिवार को उन्होंने एक और ट्वीट किया, 17 सितंबर को घोषणा करूंगा, नई शुरुआत, नई पारी, नया रिश्ता, आशीर्वाद बनाए रखना। शहजाद जय हिंद के इसी ट्वीट के बाद से सोशल मीडिया पर चर्चाएं हैं कि वह BJP का दामन थामने वाले हैं। ट्विटर यूजर अमित सिंह ने लिखा, अब तो ये निश्चित हो गया है कि आप BJP से जुड़ने जा रहे हैं, अग्रिम बधाई। ट्विटर यूजर दीप तोमर ने लिखा, हम आपको संसद में देखना चाहते हैं, भारत को आपके जैसा युवा नेता चाहिए, Rahul Gandhi जैसा नहीं। ट्विटर यूजर मनोज कुमार ने लिखा है, इंतजार रहेगा बेसब्री से, हम तो आपको मोदी जी की टीम का अहम हिस्सा बनते देखना चाहते हैं। एक और ट्विटर यूजर ने लिखा, हम आपके साथ हैं, किसी भी पार्टी में जाओ, लेकिन जिस तरह की देशभक्ति है आपके अंदर वो बरकरार रखना, लड़ाई विचारों की है, किसी व्यक्ति की नहीं। शहजाद जय हिंद के ट्वीट के बाद सोशल मीडिया पर लोग कुछ इसी तरह की प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं, जिसकी एक वजह यह भी है कि उन्होंने अपने ट्वीट में 17 सितंबर का जिक्र किया है। इसी दिन देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जन्मदिन भी है, इसलिए अटकलें लगाई जा रही हैं कि शहजाद जय हिंद पीएम मोदी के जन्मदिन के मौके पर BJP का दामन थाम सकते हैं। इससे पहले aam aadmi party के बागी विधायक कपिल मिश्रा ने भी सोशल मीडिया से लेकर सड़क तक मोदी सरकार के पक्ष में खूब अभियान चलाया था। वह मोदी सरकार के हर फैसले का खुलकर समर्थन करते थे, तो वहीं Congress से लेकर केजरीवाल तक सब पर निशाना भी साधते थे। अभी हाल ही में वह BJP में शामिल हुए हैं। कपिल मिश्रा के बाद शहजाद जय हिंद के भी BJP में शामिल होने की अटकलें लगाई जा रही हैं। बता दें कि शहजाद जय हिंद Robert Wadra के रिश्तेदार Tahseen poonawalla के भाई हैं। बहरहाल अभी तो शहजाद जय हिंद के BJP में जाने की अटकलें ही लगाई जा रही हैं। पीएम मोदी के जन्मदिन पर यानी 17 सितंबर को वे कौन सा बड़ा फैसला लेते हैं, इस पर सभी की निगाहें रहेंगी।
हेलो, आप देख रहे हैं एनएमएफ न्यूज़, आपके साथ मैं हूं अनुपम प्रसून। एक पुरानी कहावत है, पानी में रहकर मगर से वैर। ये कहावत आज के दौर में शायद shehzad poonawalla साहब के लिए बनी है। बहुत बहुत स्वागत है आपका एनएमएफ पर।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
लेकिन ये बताइए कि आज आपको पब्लिक, लोग किस रूप में जाने?
हम्म
क्या जो आप पर आरोप लगाया जा रहा है कि आप BJP के एजेंट हैं उस रूप में, या फिर आप Congress के एक मेंबर हैं जो Congress में रहकर Congress के खिलाफ बगावत कर रहे हैं?
हम्म। सबसे अच्छा तरीका होगा कि मुझे Congress का शत्रुघ्न सिन्हा मान ले। तो इसमें क्या है कि दो जवाब आपको मिल जाएंगे। जो Congress के लोग शत्रुघ्न सिन्हा से लेकर अरुण शौरी के लिए तालियां बजाते हैं, उनको समझ में आएगा कि जिस तरीके से शत्रुघ्न सिन्हा भी उनके लिए निष्पक्ष है, वैसे मैं भी निष्पक्ष हूँ। और दूसरी बात ये भी समझ में आ जाएगी कि आपने जो कहा ना कि पानी में रहकर, तालाब में रहकर मगरमच्छ है, तो मैं वही काम कर रहा हूँ।
आपके भाई Tahseen poonawalla ने एक ट्वीट किया जब आपने Rahul Gandhi के खिलाफ बगावत की।
जी। हम्म।
वो ट्वीट मेरे हाथ में है। उन्होंने बहुत इमोशनल ट्वीट किया है कि मैंने shehzad poonawalla को बचपन से देखा, उन्हें खिलाया, लेकिन मुझे यकीन नहीं होता कि वो इस तरह से बगावत करेंगे।
जी। जी। हम्म।
ये ट्वीट मेरे हाथ में है।
ऐसा है, मैं इसको इस तरीके से देखता हूँ कि हमारे बड़े भाई साहब, उनकी वफादारी एक परिवार की तरफ है, मेरी वफादारी 125 करोड़ लोगों की तरफ है जिनका कोई एक परिवार नहीं है जिसके बलबूते पे वो आगे बढ़े। तो उनकी वफादारी परिवारवाद की तरफ, मेरी वफादारी काबिलियत की तरफ। वो एक परिवार के गुलाम, मैं जनता का मुलाजिम।
Congress बहुत पुरानी पार्टी है, तकरीबन 130 साल पुरानी पार्टी।
जी।
आपने एक आरोप लगाया था, इलेक्शन नहीं सिलेक्शन होता है राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद, उसकी ताजपोशी होती है, ये आरोप लगाया था आप।
ताजपोशी। जी। जी।
लेकिन ये तो कोई पहली दफा नहीं होता, ये तो Congress का एक एक कार्यकर्ता और जो भी Congress में जुड़ता है वो जानता है।
हम्म। जी। हमारी पार्टी 130 साल पुरानी है, पर उस समय वो महात्मा गांधी की पार्टी हुआ करती थी। महात्मा गांधी की पार्टी में ये व्यवस्था थी कि मौलाना आज़ाद जैसे व्यक्ति भी नेहरू, गांधी, पटेल, लोकमान्य तिलक जैसे नेताओं के खिलाफ चुनाव लड़के अध्यक्ष बन सकते थे। ये महात्मा गांधी का दौर था। आज Rahul Gandhi का दौर है कि Rahul Gandhi के दौर में एक शहजाद एक शहजादे के खिलाफ आवाज़ भी नहीं उठा सकता, ये भी नहीं कह सकता कि आंतरिक लोकतंत्र का जो दिखावा किया जा रहा है, जो मुखौटा और बुरखा डाला जा रहा है, उसके नीचे जो चयन हो रहा है, ताजपोशी हो रही है चुनाव के नाम पे, वो गलत है और वो नहीं होना चाहिए। ये दोनों के बीच में अंतर है। हाँ, ये बात ज़रूर है कि देश का बच्चा बच्चा जानता है कि गांधी परिवार का ही दबदबा रहा है, पर हम जो थे वो शायद भोले थे, शायद मासूम थे, शायद हम लोगों को Congress पार्टी से इतनी मोहब्बत थी कि हमने Rahul Gandhi ने जब हमें वादा किया कि युवाओं के लिए दरवाज़ा खोला जाएगा, काबिलियत के लिए दरवाज़ा खोला जाएगा, तो हमने उनका यकीन किया। पर 10 साल बाद हमने देखा कि क्या हुआ। 30 चुनाव हारने के बाद सिर्फ नामदार होने की वजह से, सिर्फ परिवार का एक टैग होने की वजह से और परफॉर्मेंस को साइड करके उनकी माँ ने ही उनको अध्यक्ष बना दिया, उनकी ताजपोशी कर दी। तो फिर मैंने कहा कि अब जो है भारत के युवाओं के साथ और धोखा नहीं किया जा सकता, और इसलिए हमने नामदार के खिलाफ कामदारों ने आवाज़ उठाई।
बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि shehzad poonawalla आज जहां पर हैं Congress में, वो Tahseen poonawalla की वजह से हैं, पहली बात।
जी। जी।
दूसरी बात ये कि इतना इस हद तक बगावत करने के बाद भी अगर शहजाद Congress में बने हुए हैं तो इसके पीछे भी Tahseen poonawalla है। हकीकत क्या है?
मैंने राजनीति शुरू की साल 2007 में। तब तक तो Tahseen poonawalla का राजनीति से कहीं दूर दूर तक का नाता नहीं था। 2007 से लेकर 2008 तक मैंने मेहनत की NSUI में। 2008 में मैं NSUI का उपाध्यक्ष बना पुणे में। उसके बाद लगातार अपनी पॉकेट मनी बचाते, 4 महीने पॉकेट मनी बचाता था, 1 महीने दिल्ली आता था, पुणे से दिल्ली का टिकट ट्रेन का, यहाँ पे रहने का किराए का मकान, और 615 नंबर की बस में जाता था पार्टी के दफ्तर। वहाँ पे जनार्दन द्विवेदी जी और बाकी जो हमारे मीडिया सेल देखते थे उनके नेतृत्व में काम करता था और मुफ्त की सेवाएं देता था पार्टी को। तब तक कोई Tahseen poonawalla का किसी पार्टी से कोई लेना देना नहीं था। 2012 में मैं जब OSD नियुक्त किया गया, राजीव शुक्ला जी के नीचे काम किया मैंने, तो तब भी कोई Tahseen poonawalla का कोई लेना देना नहीं था। 2013 में मुझे जब राष्ट्रीय स्तर पर प्रवक्ता के रूप में ट्रेनिंग के लिए बुलाया गया, तब भी Tahseen poonawalla का कोई लेना देना नहीं था। 2016 में जब महाराष्ट्र का सचिव बना, तब भी Tahseen poonawalla का कोई लेना देना नहीं था। Tahseen poonawalla के होने या नहीं होने से हमारे Politics को कोई फ़र्क पड़ा है ना पड़ेगा। पर मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि अगर मैं Tahseen poonawalla की बदौलत ही पार्टी में सब कुछ था और उसी सिस्टम का मैं बेनिफिशियरी था, लाभदायी था, तो मैं क्यों उस सिस्टम के खिलाफ बोलता? अगर मुझे किसी सिस्टम से फ़ायदा पहुंच रहा है तो मैं क्या बेवकूफ़ हूँ कि मैं उस सिस्टम के खिलाफ बोलूँगा? मैंने इसलिए बोला क्योंकि चाहे वो हमारा सिस्टम फेवर करे या ना करे, वो देश के युवाओं के हक में नहीं है और पार्टी के हक में नहीं है। और इसीलिए इतना करीब तथाकथित रूप से होने के बावजूद भी मैंने वो हिम्मत दिखाई कि मैंने शहजादे के खिलाफ आवाज़ उठाई। और आपको तो और स्वागत करना चाहिए। अगर मेरा तथाकथित रूप से उनका कोई रिश्ता है तो उसमें तो और गट्स चाहिए कि रिश्ते होने के बावजूद भी आप में हिम्मत थी, आप में ये करेज था कि आपने उस शहजादे के खिलाफ आवाज़ उठाई।
ये देखते हुए कि Congress में Rahul Gandhi के ख़िलाफ़ या गांधी परिवार के ख़िलाफ़ बोलना या इस तरह से बगावत करना क्या हश्र हो सकता है, आपने ये हिम्मत जुटाई कैसे?
देखिए, कभी कभी इंसान को ये तय करना पड़ता है कि प्राथमिकता क्या हो। मेरी प्राथमिकता हमेशा से Congress पार्टी में काम करने की इसलिए थी क्योंकि मैं देश की सेवा करना चाहता था और मुझे लगता है कि Congress पार्टी आज भी बहुत अच्छी पार्टी है और Congress पार्टी देश का नेतृत्व करे।
पर देश की सेवा और पार्टी की सेवा किसी एक परिवार की सेवा से नहीं हो सकती। मैं उन लोगों में से ये नहीं हूँ जो कहता है कि परिवार के भलाई में ही पार्टी और देश का भला है। जब परिवार पे आफत आती है तो कुछ लोग कहते हैं परिवार पे आफत नहीं आई, देश पे आफत आ गई। और ऐसा ही आजकल डायलॉग नैरेटिव चल रहा है। एक परिवार की सत्ता खिसक रही है तो वो देश भर में माहौल बना रहे हैं कि देखिए लोकतंत्र खत्म हो गया, लोकतंत्र पे हमला हो गया, देश के ऊपर हमला हो गया। तो मैं देश और परिवार में बहुत फर्क समझता हूँ।
नहीं, वो दौर पहले भी लोग देखते थे जब इंदिरा गांधी की हत्या हुई और राजीव गांधी ने क्या कहा कि एक बड़ा पेड़ गिरता है तो हलचल हो।
हाँ, देखिए, मेरे लिए प्रेरणा मैं आपको बताता हूँ क्या है। अभी अभी हम लोगों ने 43वां बरसी मनाया है इमरजेंसी का। इमरजेंसी के दौरान आपने बहुत सारी कहानियाँ सुनी होगी। अपोजिशन को जेल में डाल दिया, एक प्रेस के ऊपर सेंसरशिप लगाया, बहुत सारे लोगों को मीसा लगा के, मीसा भारती का नाम वैसे मीसा इसी पे पड़ा, पर बहरहाल आज लालू जी Congress के साथ है। पर इस तरीके से लोगों को प्रताड़ित किया गया। एक जो कहानी ज़्यादा नहीं चली है वो है किशोर कुमार की कहानी, जिसका जिक्र प्रधानमंत्री ने किया। आपको पता है विद्याचरण शुक्ला ने इंदिरा गांधी के कहने पर किशोर कुमार, क्योंकि वो उनके 20 सूत्रीय प्रोग्राम के लिए अपनी आवाज़ को नहीं दे रहे थे और वो उनके साथ स्वर से स्वर नहीं मिला रहे थे, तो उनके रिकॉर्ड को रोका गया HMV से। उनके खिलाफ ऑल इंडिया रेडियो और दूरदर्शन में कागजी तौर पर लिख के भेजा गया कि इनके गाने मत बजाइए, और इनका बहिष्कार किया गया। और किशोर कुमार ने फिर भी वो उस सूरज के सामने वो अड़े रहे और वो मोम की तरह पिघले नहीं। तो अगर एक किशोर कुमार, एक फिल्म जगत से एक व्यक्ति इतनी हिम्मत और साहस दिखा सकता है, तो हम तो देश के लिए दीवाने हैं, हम इतनी हिम्मत नहीं दिखा सकते।